नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत हैं दोस्तों आज का यह वीडियो आप शबी के लिए बहुत ज़्यादा महत भुन और बहुत ज़्यादा खाश रहने वाली है इसलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें और सुरू से कर अंत्र तक जरूर देखिएगा कि दोस्तों इस वीडियो में आपको काफी कुछ जानने और काफी कुछ शीखने कुम लेंगे दोस्तों आपको बता दी कि आप शी बड़ा कोई मुर्ख नहीं होगा अगर आप पनी जुनकाल में इन व्यक्तियों पर भरुशा कर रहे हैं ज जियां दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि आपकी राशी की ही एक एशी खाश्यत है आपको दिखावा करना बिल्कुल भी पशन नहीं आता जियां दोस्तों आप लोग जो है दिखाव में नहीं आते हैं और नहीं दिखावा करते हैं और दोस्तों इसका एक रीजन यह भ इसलिए दोस्तों आप लोग जो है जादा दिखावा और खुशी जाहिर नहीं करते इस विशादे दोस्तों आपको बता दी कि आप लोग अपने वैभार में बहुत ही मंदार रहते हैं इसलिए शारी गर्ष जो है आपकी नेचर को पशंद करती है और आपको यह लग्यां भ बिल्ड में होती है और दोस्तों जिन में ज्यादा एक्टिटूर भी नहीं होती है दोस्तों आप लोग दिल के इतने अच्छे होते हैं कि आप लोग दोस्तों की खुशी में अपनी खुशी देखते हैं शाथे दोस्तों आपको बता दे कि आप लोग दोस्तों को पहले ये दोस्तौं आप लोग मुद्धिवान होने के शाह साथ कुश्रभी होते हैं, एक बात आपकी और है कि आप जब भी दुखे होते हैं, तो आप लोग किसी जबी अपने दुख का कारण warrant जलदी नहीं बताते, आप अपनी अपना जो दुख है, जलदी किसी से भी सेर या पा चाप आप अकेले बेट कर अपना आशु बहाते हैं दोसों आप हमें कमेंट करके बताईएगा कि दोसों यह जो बाते हम आपको बता रहे हैं क्या यह सच है या फिर नहीं दोसों कमेंट करके आप अपना नेचर जरूर बताईएगा और दोसों इसके शाद हम आपको बता दे कि बहुत बार आपके शातेशा हुआ है कि आपको अपने ही लोग बहुत ज़्यदा दुख पहुंचाते हैं जिया दोस्तों यानि कि आप लोगों को अपने करीबी लोग ही जो है वो ज़्यदा तर कश्ट देते हैं दोस्तों एक बात पर गौर करिएगा कि बाहर की लोगों से तो आप निकरनी पड़ लेंगे बाहर की लोग अगर आप से आपको चोट पहुँचाए तो दोस्तों का श्रमना आपको कर लेते हैं लेकिन दोस्तों दुख तो आपको तब होता है जब आपके अपने ही करीबी लोग आपको दुख पहुचाते हैं आपके शाद बुरा वैवार करते हैं आपके शाद ऐसा अक्षर देखा गया है आपका बहुत बार अपमान विवा है आपकी मान श्रमन को अपने ही लोगों ने बहुत बार ठेज पहुचाई है लेकिन दोस्तों आज हम आपशी आपको धोखा कब तक मिलता रहेगा? ज्याध दोशों, आखिर कब तक आपकी emotion की आपकी feeling की कदर नहीं होती आपके जिवन में अभी तक आपको वश्वबलता नहीं मिल पाई है जिसके लिए अप कारी कर रहे हैं, जिसके लिए आप जी रहे हैं जो दोसों आपको हर चीज में शंगर्ष का शामना करना पड़ता है आपका हर काम शंगर्ष से ही पूरा होता है आपको जो चीज प्राप्त हुई है वह भी बहुत शंगर्ष और आपकी कड़ी मेहनत से ही आपको प्राप्त हुई है दोसों आपने किशी से भी अपने किशी स तोस्तों आप ने भूत ही मेहनत करके, खुद की दिनरात एककर जाग जाग कर आपको भी आपको प्रक्तेशन दुनिया घ्रल लगती है आपको नीचाएं जञर लगती है ? आपको नीचे गिराने की कोशिस करने लगती है पिछले कुछ शालों से आपकी आर्थी की सिती में भी भरी गिरावटाई है जो दोस्तों आपको बता दी कि आपका जीवन मानों पूरी तरह शेह भिखर गया है दोस्तों आपको मैं बताना चाहूंगा कि लोगों में लोगों ने मन शे कभी भी आपको नहीं पूछा आपको मन समान नहीं किया उपर शेह आपसे यह लोग मिठा मिठा बात करते हैं लेकिन अंदर शेही यही लोग आपके उपर क्या करते हैं यह तो आपको खुद पता ही होगा जिया दोसों आप भी इनके बारे में अच्छी तरीके से जानते हैं जिया लोग अंदर शेह आप शेह नफरत भी करते हैं जिया दोसों इसका यह यह कारण हो शकता है कि आप दिल में कोई भी पाप नहीं चुपाते हैं जो अपने अंदर दिल में आप कोई भी बात नहीं रखते और इसी वैबार के चलते लोग आपको अंदर यांदर पशन नहीं करतें दोसे मैं आप ची कहना चाहूंगा कि आप इस आदत को बिल्कुल भी ना बदलें दूसरे लोग चाहे किसी तरह हो लेकिं दोस्टों आप उपनी आदत बिल्कुल ना बदलें क्यों Дोस्टों आपकी यही आदत आपको लोगों से अलग बनाती है आप पर हमेशा से लोग अलग अलग इंजाम भी लगाते हैं आपने जिसको अपना मान शमान दिया है उन्होंने ही आपको टाइम टाइम पर शात छोड़ा है दोस्तों आप हमें कमेंड में बताईएगा क्या मैं गलत बोलाओं आपने जिनका भी शात दिया है आज वो आपके शात खड़ा है क्या वो आपको पुछता है क्या वो आपकी म शमय में आपसे कंदी मिलाकर खड़ा है क्या जिन दोस्तों इन शबी का जबाब मिलेगा नहीं दोस्तों आप बिल्कुल भी निराश ना हो दिल छोटा ना करें आपको हम बता दें कि आपके लिए जो आने वाला शमय होगा दोस्तों गरहों की गोशर की सिती के शाथ बहुत अच्छा रहने वाले हैं और आने वाले शमय में आपका भी जिवन पावश बदलेगा और आने वाला शमय आपके लिए कुछ इस परकार चैंज होने वाली है जिसे दोस्तों आपकी जुनकाल में खुशियां ही खुशियां रहने वाली है जिसे दोस्तों हम आपको बता दे कि बगवान शिंदेव का शिरबाद अब आने वाले शोई में आपके उपर पढ़ने वाले हैं एक बात या भी है दोस्तों ने आप जरूर ध्यांत सुनिएगा कि बगवान शिंदेव नियाय की देपता है जो लोग अनियाय करते हैं बगवान शंडेव उन्हें कत्तई जहर वाले शजाई देती है जिनोंने भी आपके इशाथ गलत किया है जिनोंने भी आपका अपमान किया है और दोसों जिनोंने भी आपको ठेश पहुचाई है दोसों उनका हिशाथ बगवान शंडेव अविश करेंगे आपको शिप इतना करना है कि आपको अश्या लोगों से दूरी बना कर रखने है पक्ष के कोई भी व्यक्ति ही क्यों नहीं जा रही है तो दोसों आप इतना तो करना बन कर दें जितनी भी होश के कम से कम बात करें क्योंके दोस्तों जाहिर भी अब बहुत कुछ शेहन कर लिया है और दोसों शेहन करने की भी हद होती है और कोई लिमिट होती है कोई शीमा होती है शादी दोसों आपको बता दें कि जब ऐसे लोग आपसे तमिश्य बात नहीं करते हैं आपका दर्द नहीं समझते हैं आपकी फिलिंग्स को ठेस पहुचाते हैं योग के हैं तो आपको मान श समान नहीं देते हैं तो दोस्तों ऐसे लोगों से आपको कुछ करना नहीं है शिर्फ आपको इन से दूरी बना कर रखनी है जिया दोस्तों बात सित आपको इन से बिल्कुल ना करना है और साधी दोस्तों आपको निराश होने की कोई भी आफशकता नहीं है तो दोस्तों जब बिन देव में आपके शाथ रहते हैं, जै दोस्तों, बिलकुल यह आप शाध को याद करते हैं, बगवाल शजन देव को याद करते हैं, यह हमेशा है याद किजेगा विपकर, आप है आपके सबकता हूँ क्यों जे दोस्तों इससे हमारी आने वाली वीडियो आप तो सबसे पहले पहुचेंगी धन्यवाद